क्या party बदलने से बढ़ जाता है नेताओं के जीत का प्रतिशत? जानिए जानिए क्या कहता है दल बदलू नेताओं का दल बदलने का आंकड़ा। नमस्कार, आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर।
आप देख रहे हैं द Khabardar News. ये न्यूज चैनल नहीं, आपकी आवाज है। आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है, ना झुका सकता है। हम करते हैं सबको खबरदार।
देश में चुनाव आते ही कई पार्टियों के नेताओं को अपनी party को बदलकर दूसरी party से चुनाव लड़ते हुए देखा जाता है। हालाँकि कई बार ऐसे दल बदलने वाले नेता जीतते हैं तो कई बार हारते हैं। ऐसे में देश के आगामी लोकसभा चुनाव के पहले यह जानना जरूरी है कि जिन नेताओं ने अपनी party छोड़ी है और दूसरी party को चुना है, उनकी जीतने की उम्मीद कितनी हो जाती है। एक बार फिर से चुनाव पहले देश में कई नेता अपने दल को बदलने में लगे हुए हैं। दरअसल कई दिनों से रोज कोई ना कोई नेता चुनाव से पहले party छोड़कर दूसरी party को चुनता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल ऐसा ना सिर्फ बड़े दलों में है, बल्कि छोटे-छोटे दलों के नेता भी पार्टियों में कट छोटे-छोटे दलों के नेता भी पार्टियां बदल रहे हैं। ऐसे में इस सवाल का जवाब जानना जरूरी है कि क्या दूसरी party को ज्वाइन करने से जीत का प्रतिशत बढ़ जाता है। तो चलिए आज इस सवाल का जवाब हम इस खबर से जानेंगे। दल बदलने वाले नेताओं का क्या है जीत का औसत? दरअसल ऐसे में आंकड़ों की बात की जाए तो दल बदलू नेताओं के जीतने का औसत गिर रहा है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो 2004 लोकसभा चुनाव में दल बदलने वाले नेताओं की जीत का प्रतिशत 15 प्रतिशत था। वहीं 2019 में लोकसभा चुनाव से दल बदलने नेताओं के जीतने का औसत गिरता हुआ नजर आया है। दरअसल आंकड़े की तरफ देखा जाए तो 2019 में जीत का प्रतिशत घटकर सबसे निचले स्तर पर 2.4 प्रतिशत पर पहुंच गया है। दरअसल औसत के अनुसार 1977 में दल बदलने वाले नेताओं के जीतने का प्रतिशत सबसे ज्यादा था। यदि इसको और आसान भाषा में समझा जाए तो लोकसभा चुनाव 2019 में तकरीबन 8000 उम्मीदवारों ने अपनी किस्मत को आजमाया था, जिसमें से एक सौ पचानवे नेताओं ने अपना दल बदलकर चुनाव लड़ा था, यानी करीब 2.4 प्रतिशत नेताओं ने अपना दल बदलकर दूसरे दल से चुनाव लड़ा था। लेकिन जब नतीजे आए तो इसमें से मात्र 29 नेताओं को ही जीत मिल सकी। आंकड़ों के अनुसार अभी तक 1980 में सबसे ज्यादा तकरीबन 377 उम्मीदवारों ने अपना दल बदला था। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द Khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।